हेलो एवरीवन, सभी को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you guys, Ram Ram, सत श्री अकाल सभी को। तो फाइनली बात करेंगे प्यारे दोस्तों एक और रिक्रूटमेंट के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता होगा, आपका एक भाई जो भी इन्फॉर्मेशन देते देता है एकदम रियल और ऑथेंटिक देता है, कोई भी फेक अपडेट नहीं देता। तो फाइनली बात करेंगे प्यारे दोस्तों C M E C M E Pune के बारे में, बिना किसी बकवास के। सी एम ई आप सभी को पता होगा, मैंने वैकेंसीज़ की डिटेल आप सभी के सामने डाली दी थी। College Of Military Engineering, जैसा कि आप सभी को पता होगा, पूना से वैकेंसी निकल गई थी, एलडीसी के पदों पर रिक्रूटमेंट निकल गई थी। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती के Admit card out कर दिए गए हैं और इसकी जो एग्ज़ाम डेट रहने वाली है 15 अक्टूबर इस भर्ती की एग्ज़ाम डेट रखी गई है दोस्तों। ठीक है, फास्ट जॉब अलर्ट सबसे पहले हमारी ही website पे अपलोड किया गया है दोस्तों। क्या परसेंटेज बेस पे Admit card आ रहा है जानो। ठीक है, how to admit card download, किस प्रकार से आपको Admit card download करना है, कहाँ से आपको लिंक मिलेगा, क्या सरकारी रिजल्ट पे लिंक है या नहीं है, क्या 50% वालों के भी आ रहे हैं Admit card, जिसका Admit card download नहीं हो रहा वो ज़रूर देखिए इस वीडियो को। ओके, और वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि जिस भी कैंडिडेट को Admit card download करना नहीं आ रहा है तो वो किस प्रकार से अपना Admit card download कर सकता है बिना किसी प्रॉब्लम के। ओके, प्रॉपरली इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करते जाना है। ठीक है, प्रॉपरली बताऊंगा किस क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है दोस्तों, किस प्रकार से आपको Admit card download करना है। सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा आपको इस website का, website के एक लिंक मिलेगा CME Pune admit card download, उस लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, या फिर डायरेक्ट आपको सी एम ई सर्च करना है, CME Pune search कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हो प्यारे दोस्तों, CME Pune की ऑफिशियली website है, यहीं से इसकी एडवर्टाइजमेंट जो कि डाउनलोड की गई थी प्यारे दोस्तों। अभी इन्होंने एडवर्टाइजमेंट है वो जो कि हटा दी है, ठीक है, कोई सर्वर की वजह से, ठीक है, क्योंकि इनका सर्वर बहुत कमज़ोर होता है, ठीक है, वीकली होता है। देखिए दोस्तों, जिस भी कैंडिडेट का यहाँ पे आईडी और आप सभी ने फॉर्म भरा था तो यहाँ पे आईडी जनरेट की थी। इंपॉर्टेंट लिंक की बात करेंगे यहाँ पे, इंपॉर्टेंट लिंक के बारे में, ठीक है, Admit card कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो एग्ज़ाम डेट वगैरह भी दी गई है दोस्तों, ठीक है। इसका एप्लीकेशन जो स्टार्ट हुआ था 19 अगस्त से इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था और लास्ट डेट जो थी 10 सितंबर इसकी लास्ट डेट रखी गई थी। ओके, और 15 अक्टूबर इसकी एग्ज़ाम डेट है। ऑफलाइन तरीके से आप सभी का एग्ज़ाम होगा। ओके, अब बात करेंगे इसका यहाँ पे एक छोटा सा कॉलम दिया गया है दोस्तों, देख सकते हो आपको इसको गौर से देखना है। यहाँ पे देख सकते हो बिल्कुल गौर से दिया गया है Admit card डाउनलोड। इसके ऊपर प्यारे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे करेंगे, स्क्रॉल कर लेंगे तो यहाँ पे आप सभी को दिखाई दे रहा होगा दोस्तों रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डाल देना है। यहाँ पे क्या डालना है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, ठीक है। आप अपने फॉर्म में जाके देखिएगा, जैसे कि मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो ये इसका रजिस्ट्रेशन नंबर है। एप्लीकेशन नंबर को ही आपको रजिस्ट्रेशन नंबर बोलते हैं। एप्लीकेशन, एप्लीकेशन नंबर को आपको रजिस्ट्रेशन नंबर बोलते हैं। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पे कॉपी करने के बाद इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। करने के बाद सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको हम इसको पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे पासवर्ड है वो मैं डाल देता हूँ। एक मिनट, पासवर्ड वगैरह मैंने डाल दिया है प्यारे दोस्तों। फिर यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। क्या यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर कोई बंदा पासवर्ड भूल गया है तो यहाँ पे जनरेट पासवर्ड क्लिक कर सकता है, फॉरगेट पासवर्ड पे कर सकता है। ओके, तो यहाँ पे मैं लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। दो तीन बार आपको ऐसा दिखाएगा दोस्तों, ठीक है, लेकिन दो तीन बार ट्राई करने के बाद तो यहाँ पे Admit card डाउनलोड होके आ चुका है दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये एक कैंडिडेट का Admit card है, इसकी पर्सनल चीज़ें मैंने छुपा दी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो college of military engineering admit card, ठीक है, examination for the post of LDC, ठीक है। और यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया गया है दोस्तों, सेम एडिटेड है, चेक कर लेना। 19 अगस्त को ये एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया था और एप्लीकेशन फॉर्म भी स्टार्ट किया गया था। यहाँ भी इनका फ़ोटो चिपकाया गया है, application number, roll number, candidate का नाम, फादर नेम, डेट, बर्थडे, ठीक है, और कैटेगरी वगैरह मेंशन किया है, ठीक है। अभी यहाँ पे नीचे देख सकते हो आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है गाइस, ठीक है, आपका जो एग्ज़ाम होगा यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो आपको सिग्नेचर करने हैं इन्विजिलेटर के सामने, ठीक है, जहाँ पे आप पेपर दोगे वहीं सर के सामने देना है, ठीक है। डेट ऑफ एग्ज़ाम, यहाँ पे डेट देख सकते हो 18 अक्टूबर, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था और वेबसाइट पे भी मेंशन किया गया था। 15 अक्टूबर 2023 को एग्ज़ाम होने वाला है, जो कि आपको सुबह साढ़े सात बजे रिपोर्ट करना है। कितने बजे? साढ़े सात बजे रिपोर्ट करना है प्यारे दोस्तों। ओके, उसके बाद टाइम ऑफ पेपर, जो आपका पेपर का टाइम है 10 बजे से लेके 12 बजे तक आप सभी का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। कहाँ पे होगा, यहाँ पे देख सकते हो सेंटर का नाम college of military engineering Pune में ही आप सभी का एग्ज़ाम होने वाला है। और कहाँ पे होने वाला है, दापोड़ी पुणे, ओल्ड मुंबई पुणे में आप सभी का एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों, ठीक है। मेन गेट के सामने main gate college military engineering में होने वाला है प्यारे दोस्तों। ओके, सुबह साढ़े सात बजे आपको रिपोर्ट करना है। ओके, और दस बजे से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा, दस से बारह बजे तक आप सभी का एग्ज़ाम होगा। देखिए दोस्तों, पचास परसेंट वालों का अभी तक तो मैंने सुना नहीं कि एडमिट कार्ड आया है, लेकिन फिर भी आप मैसेज ज़रूर करना अगर किसी भी कैंडिडेट का एडमिट कार्ड आया है तो comment ज़रूर कर देना दोस्तों। कोई भी डाउट रह गया है तो प्लीज़ comment ज़रूर करना। अगर आप एससी है तो कितने परसेंट पे आपका एडमिट कार्ड आया तो मेंशन करना, ओबीसी है तो कितने परसेंट पे एडमिट कार्ड आया है तो मेंशन करना, यूआर है तो कितने परसेंट पे एडमिट कार्ड आया है तो मेंशन करना। और इस बार बहुत हाई कट ऑफ गई है प्यारे दोस्तों, इस वजह से देख सकते हो अगर ये जिस भी कैंडिडेट के पास ऐसा मैसेज आ रहा है तो भाई उस कैंडिडेट का एडमिट कार्ड आएगा कि नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है no admit card has been generated to the post, तो आपके लिए कोई भी एडमिट कार्ड नहीं आएगा मेरे भाई, आप वेट मत करना, ठीक है। अगर जिस भी कैंडिडेट का ऐसा एडमिट कार्ड, ऐसे लॉगिन आईडी आप डाल रहे हो तो आपको ऐसा मेंशन कर रहा है, चाहे आपके नब्बे परसेंट हो चाहे आपके अस्सी परसेंट हो। मुझे नहीं लगता कि आपका साठ वालों का एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है, पैंसठ वालों का एडमिट कार्ड आएगा, सत्तर वालों का भी एडमिट कार्ड नहीं आएगा, अस्सी प्लस वालों का एडमिट कार्ड ही आएगा मेरे भाई, ठीक है। अस्सी प्लस या नब्बे प्लस वालों का एडमिट कार्ड आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ठीक है। जिस भी कैंडिडेट का आया है तो ज़रूर बताना, ठीक है, इससे होगा ये पता चल जाएगा प्यारे दोस्तों। ओके, तो बहुत कम परसेंटेज पचास वालों के नहीं आए हैं अभी तक, ठीक है, साठ वालों के भी नहीं आए हैं मेरे अकॉर्डिंग, और सत्तर वालों के भी नहीं आए हैं मेरे अकॉर्डिंग, जहाँ तक मैंने, क्योंकि बहुत मेरे लिंक में बहुत से दोस्त हैं, दो बहुत से फ्रेंड्स हैं जिनके मैं फॉर्म वगैरह अप्लाई करता रहता हूँ, तो उनका अभी तक एडमिट कार्ड नहीं आया। कुछ ही कैंडिडेट है जिनके नब्बे परसेंट है तो उनका एडमिट कार्ड आया है, तो वो दोस्त उनके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है। बहुत कम कंपटीशन है, एक सीट पे शायद सौ से दो सौ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, ठीक है। तो जिस भी कैंडिडेट का एडमिट कार्ड आया तो बहुत खुशनसीब है भाई, जल्दी से जाके आप अपने एग्जाम की तैयारी कीजिए। टाइपिंग टेस्ट भी एक से दो दिन में ले लिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव यू गाइस।